Welcome back to our channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैर आफ़ियत से होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आज की डेट में जो है जम्मू यूनिवर्सिटी ने जो है पीजी एडमिशन की सीट एलोकेशन जो है वो प्रोसेस स्टार्ट कर चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है फर्स्ट राउंड में जो है सीट अलॉट हो चुकी है। अब उनको आगे क्या करना है, मैंने इससे पहले की वीडियो में आपको बताया था कि आपने अगर आप उस सीट को लेना चाहते हैं, एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो किस तरीके से आपने उस ऑप्शन को जो है चूज़ करना है। मैंने इससे पहले की वीडियो में आपको पूरा बताया और पूरा समझाया और पूरा आईडी ओपन करके दिखाया कि किस तरीके से आपने वहाँ पर सीट को फ्रीज़ करना है। सबसे पहला स्टेप वो करना है, जिसने अभी तक वो स्टेप नहीं किया है वो अपना वो हमारी पहली वीडियो जाके देखे और उसके बाद ये सेकंड वीडियो देखे। तो फ्रीज सीट जब फ्रीज़ की आपने तो एक प्रोसेस आपने स्टार्ट एक प्रोसेस आपने जो है कंप्लीट कर दिया। अब जाके जो है आपको सेकंड राउंड क्या करना है, सेकंड राउंड के मतलब सेकंड स्टेप क्या है एडमिशन के लिए। सेकंड स्टेप के लिए जो है आपको जो भी आपका कैंपस अलॉट हुआ है उस कैंपस में जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने हैं। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ लेने हैं और कहाँ आपको जाना है, किस तरीके से आपको प्रोसीड करना है। तो आपको जो है सिक्स जून से लेके मीन कि आपको सिक्स सेवन एट तीन दिन का टाइम आपके पास है। आपने जो है जिनकी भी फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हुई है और आप अगर अगर आपने जो है सीट को फ्रीज़ किया है तो आपको जो है सिक्स से लेके एट तक मतलब तीन दिन आपके पास हैं। तीन दिन ही दो ही दिन है क्योंकि छः जून आज ही है। सात और आठ जून को जो है आपने जम्मू यूनिवर्सिटी के कैंपस में आना है। जहाँ भी जहाँ पर भी आपको कैंपस अलॉट हुआ है उस कैंपस पर आपको जाना है। वो आप अलॉट जो आपको कैंपस है वो आप आईडी लॉगिन करके चेक कर सकते हैं कौन सा कैंपस मुझे अलॉट हुआ है। उस कैंपस में जाके आप अपने डॉक्यूमेंट साथ लेंगे और डॉक्यूमेंट साथ लेने के बाद जो है वहाँ पर VERIFCATION होगी। VERIFCATION के बाद शाम के टाइम आपकी आईडी पर जो है पेमेंट लिंक जो है वो जनरेट होगा। तो आपने फिर वहाँ पर उस पेमेंट ऑप्शन पे जाके एडमिशन फ़ी जो है वो पे करनी है। ये स्टेप आपको याद रखना है, ये सारा स्टेप आपको VERIFCATION तो आपको सेवन्थ और एट्थ जून को होनी है और फिर जो पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो नाइन्थ जून तक रखी गई है। तो नाइन्थ जून से पहले पहले आपने ये सब करना है। ये फर्स्ट राउंड की मैं बात कर रहा हूँ। तो डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से आपको साथ लेने हैं मैं आपको बता दूं, डॉक्यूमेंट्स जो भी आपके पास होंगे वो आपको ओरिजिनल में लेने हैं। उसके अलावा उनका जो है फ़ोटो कॉपी भी वहाँ पर आपको रिक्वायर्ड होगी। फ़ोटो आपका जो पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ है वो भी आपको कुछ कॉपीज़ आपको वहाँ पर सबमिट करनी होगी। वो आप अपने हिसाब से देख लें। आप आपको तीन कॉपी भी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लग सकती हैं, दो भी, वो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं क्योंकि ऑफिशियली यहाँ पर गाइडलाइंस में कुछ प्रोवाइड नहीं किया गया, कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि डॉक्यूमेंट्स आप आपके जो है वहाँ पर कौन-कौन से आपको रिक्वायर होगी।
सबसे पहला डॉक्यूमेंट आपका जो वहाँ पर रिक्वायर्ड है वो है टेंथ का मार्कशीट। टेंथ का मार्कशीट आप सबके पास होना चाहिए। उसके अलावा ट्वेल्थ का मार्कशीट भी आपको वहाँ पर सबमिट करना है। और अगर आपके पास टेंथ और ट्वेल्थ के डिप्लोमा भी है वो भी आप अपने साथ ले लें। ओरिजिनल की मैं बात कर रहा हूँ, और जो आप ओरिजिनल में साथ लेंगे डॉक्यूमेंट्स उनकी जो है एक एक सेट फोटो कॉपी जो है आपको वहाँ पर सबमिट करनी होगी। लेकिन ओरिजिनल जो है आपको साथ होने चाहिए, ओरिजिनल से ही वेरिफिकेशन होती है। टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का marksheet, tenth diploma and twelfth diploma ये आप साथ लें। उसके अलावा आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए, और जो स्टूडेंट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनकी वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट होनी चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको कंपलसरी लेने हैं। अब जिन स्टूडेंट्स की ग्रेजुएशन कंप्लीट है वो अपनी ग्रेजुएशन का जो फाइनल रिजल्ट है, फाइनल मार्कशीट है, वो भी अपने साथ ले लें, क्योंकि वो आपको वहाँ पर सबमिट करना होगा। और जिन स्टूडेंट्स का अभी सिक्स सेम का रिजल्ट अभी नहीं आया है तो वो जो है अपने फर्स्ट से लेके फिफ्थ सेम तक अपने सारे मार्कशीट अपने साथ लें और वहाँ पर आपको वहाँ पर सबमिट करने होंगे। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको बेसिक्स हैं। उसके अलावा अगर किसी की अचीवमेंट सर्टिफिकेट है, स्पोर्ट्स कैटेगरी में जिसको सर्टिफिकेट है, वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होगी। ये सारे चीज़ें आपको अपने साथ ओरिजिनल में होनी चाहिए और एक एक सेट जो है फ़ोटो कॉपी का होना चाहिए। उसके अलावा फ़ोटोग्राफ भी आपको यहाँ पर रिक्वायर्ड होगी। उसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट जो कि सारे स्टूडेंट्स थोड़ा ध्यान दें, जिन स्टूडेंट्स ने जो है फॉर्म फिल किया था उससे पहले आपने एक डिक्लेरेशन साइन की थी, उस डिक्लेरेशन को आपने अपलोड किया था ऑनलाइन, वो डिक्लेरेशन भी आप अपने साथ ले लें और वो भी आपने सबमिट करनी है। मैं आपको डिक्लेरेशन का थोड़ा फॉर्मेट बता दूं कि कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किया था एप्लीकेशन फिलिंग के टाइम, अगर आपको याद हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, वो जो डिक्लेरेशन का जो फॉर्मेट था जिस पे आपने साइन किया था और नाम शाम लिखा था, बाकी सारा उसने प्रिंट आउट प्रिंट करके करके ही था, वो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है, वो आपके साथ होना चाहिए। और ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको डिपार्टमेंट में जाके सबमिट करने हैं। जैसे कि अगर किसी को इकोनॉमिक्स में सीट मिली है तो उसको इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट में ढूंढना है और वहाँ पर जाके अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं। किसी को फिजिक्स में सीट मिली है तो उसको फिजिक्स डिपार्टमेंट में जाके सबमिट करनी है। तो ये सारा कोई जो है आपको दो दिन में करना है और दो दिन के बाद आप अपनी फ़ी जो है वो पे करके तब जाके जो है आपकी फाइनल एडमिशन जो है वो कंफर्म होगी। अभी तक जो है आपने सिर्फ फर्स्ट स्टेप किया है, अभी सेकंड स्टेप फिजिकल वेरिफिकेशन और थर्ड स्टेप जो है पेमेंट। तो पेमेंट के बाद जब आप रिसिप्ट डाउनलोड होगी तो फिर जाके आपकी एडमिशन जो है वो फाइनली जो है वो अप्रूव हो जाएगी। अभी फ़िलहाल यहाँ पर ये भी बताया हुआ है ड्यूरिंग वेरिफिकेशन अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम हो होगी, वो भी वो नोडल ऑफिसर जो है वहाँ पर चेक करेंगे। अगर उन डॉक्यूमेंट्स में कोई खराबी होगी, कोई मिसमैचिंग होगा तो अभी भी आपकी एडमिशन जो है वो कैंसिल कर दी जा सकती है। यहाँ पर वो केस है कि अगर किसी के जो है डॉक्यूमेंट्स मैच नहीं हो रहे हैं, जो आपने डिटेल अपलोड की है और आपके पास जो फिजिकल में veriFCATION के लिए आप जो डॉक्यूमेंट्स ले रहे हैं, अगर वो डॉक्यूमेंट्स आपके साथ मैच नहीं हो रहे हैं तो आपकी एडमिशन जो है अभी भी कैंसिल हो सकती है। तो फ़ी पेमेंट के बाद ही आप ये समझ सकते हैं कि मेरी एडमिशन जो है फाइनली जो है वो आ, हो हो जाएगी। तो फ़ी पेमेंट के बाद ही आप अपना आ, जो है आप आप जो है जम्मू यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट बन सकते हैं। तो फिलहाल उससे पहले जितने भी स्टेप्स है वो आप फॉलो करें और डॉक्यूमेंट्स जो मैंने आपको बता दिए वो डॉक्यूमेंट्स आप साथ लें और एडिशनल डॉक्यूमेंट्स अगर कोई रिक्वायरमेंट होगी या आपके पास कोई है कोई डॉक्यूमेंट ऑफिशियल डॉक्यूमेंट ओरिजिनल में है वो भी अपने साथ ले लें। आ, बाकी आ, ये जो मैंने आपको बेसिक डॉक्यूमेंट्स बताए ये आपको वहाँ पर रिक्वायरमेंट रहेगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।